Hello everyone, welcome to Magnet Brains, myself Prateek Kant. स्वागत करता हूं आपका यूट्यूब चैनल Magnet Brains पर, जहां पर आपको मिलता है क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। ठीक है, तो जैसे हमारी बातचीत चल रही थी moving charges and magnetism, आज हम देखने वाले हैं बोर्ड के रिस्पेक्ट से एक बहुत ही जबरदस्त धांसू important topic, conversion of galvanometer into both ammeter and voltmeter. ठीक है, तो आज हल्का सा मैं लेट हो गया था, दो मिनट की देरी हो गई थी, तो उसके लिए जरा माफी चाहता हूं। और बाकी हाँ जी, पानी वानी सब पी लिया, बिल्कुल पी लिया, मैं <laughs> देख ही रहा था। चले हाँ, पनिशमेंट क्यों मिलेगी भाई लोग, कैसे क्यों मिलेगी, क्यों मिलेगी, क्यों मिलेगी? आ गया मैं टाइम पे आया, कितना लेट आया मैं? तीन मिनट। चले ओके डन क्लियर, सब लोग आ गए क्या? एक बार सब लोग ना अटेंडेंस लगा दो, फिर स्टार्ट करना है। बिल्कुल, जय श्री राम, जय श्री राम। सुप्रिया जी कोई पूछ रहे हैं आपसे कि आप कैसी हैं? सुप्रिया जी हैं यहाँ पे? चले ओके एवरीबॉडी रेडी डन। एक बार जरा कंफर्म कर दो, एक बार जरा कंफर्म कर दो, आवाज आ रही है पूरी क्लियर बेटा? जल्दी बताओ यार, जल्दी बताओ, आवाज पूरी क्लियर आ रही है और वीडियो पूरा क्लियर है? क्या बात है, प्रेजेंट प्रेजेंट, राधे राधे, क्या बात, क्या बात, क्या बात, बहुत जबरदस्त। एक तरफा भाई, एक तरफा। आगे बढ़े। सेवेंथ क्लास का मैथ्स, सेवेंथ क्लास का मैथ्स मैं नहीं लेता हूं। सेवेंथ क्लास के मैथ्स के लिए प्लीज चेक कम्युनिटी पोस्ट, वहां आपको मिल जाएगा पूरा स्केड्यूल, कब कब क्लासेस लगती हैं। मा, मार्वल क्यों नहीं पहचाना भाई, बिल्कुल पहचाना। क्या हाल है आपके सर? लेक्चर्स प्लेलिस्ट में ऐड नहीं हो रहे? रुकिए मैं एक बार अपनी टीम से बात कर लेता हूं कि लेक्चर्स प्लेलिस्ट में ऐड नहीं हो रहे। Thanks for bringing this issue, मैं करवाता है। चले ओके डन, ओके। अरे माफ करिए, माफ करिए, माफ करिए, छह मिनट लेट हो गए अब, लेकिन अब जल्दी स्टार्ट करेंगे, ठीक है। बस आवाज क्लियर आ रही है, वीडियो क्लियर आ रही है, थम्स अप दो, फिर मैं भगाते हुए स्टार्ट करूंगा। जल्दी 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 भाई लोग, जल्दी। चलो ओके डन। अरे उत्तराखंड भाई, मेरे को कभी आना उत्तराखंड यार। बिलाल अख्तर अगर जम जाए तो मैं आता है उत्तराखंड। 500 प्लस थी, अच्छा 500 प्लस हो गई थी वॉचिंग। वो लोग आ जाते हैं, उसके बाद फिर वो लोग चले आते हैं, ऐसा होता है कभी कभी, बट कोई नहीं, अपन तो अपने वाले ही हैं। चले ओके डन, स्टार्ट करते हैं ना, स्टार्ट करते हैं भाई। Krishna Mohan Sharma, okay done, go ready, ठीक है। <clears throat> आज करने वाले हैं moving charges and magnetism, और टॉपिक है हमारा conversion of galvanometer into ammeter and voltmeter, ठीक है। अब सुनो बेटा, यहां पे आने से पहले, ठीक है, यहां बेसिक चीज क्या है, सबसे पहला फंडा जो है ना, जो हमको सीखना चाहिए वो क्या है, concept of current division rule. और करंट डिवीजन के ठीक बाद मैं आपको पढ़ाऊंगा concept of potential division rule, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट ऑफ करंट डिवीजन और पोटेंशियल डिवीजन, ये पूरा फंडा क्या होता है, एक बार जरा इस पे इत्मीनान से ध्यान देना, उसके बाद पूरी कहानी जो है ना वो पूरी क्लियर हो जाएगी आपको, ठीक है। रेडी गो डन। चलो अब जरा ध्यान देना भाई साहब कि करंट डिवीजन रूल अप्लाई कहां पे होता है, कहां पे अप्लाई होता है। सीडीआर का मतलब होता है करंट डिवीजन रूल।
नाम से ही क्लियर है कि क्या हो रहा होगा, यहाँ पे करंट डिवाइड हो रहा होगा। नाम से ही क्लियर है कि यहाँ पे क्या हो रहा होगा, यहाँ पे करंट डिवाइड हो रहा होगा। और करंट डिवाइड कहाँ पे होता है, तो भाई देखो भाई यहाँ होता है, अभी तुम्हारे सामने कर देंगे। एक बनाया रजिस्टर ये वाला, ठीक है, और ठीक इसके ऊपर एक बनाया रजिस्टर अपन ने ये वाला, चलेगा आप लोग को इतना, ठीक है। अब जरा गौर करना, देख क्या होता है। ये जो ऊपर वाला रजिस्टर है ना, इसका रेजिस्टेंस मान लिया हम लोगों ने R1 के बराबर, और जो नीचे वाला रेजिस्टर है इसका हमने रेजिस्टेंस कितना मान लिया है, R2 के बराबर, ठीक है। एक बात सुनना, गौर फरमाओ क्या होता है। देखो जब करंट आता है यहाँ पे आई के बराबर, अब करंट के पास दो रास्ते हैं, ठीक है, करंट ऊपर भी निकल सकता है, करंट यहां भी निकल सकता है और जाएगा दोनों ही तरफ, ठीक है। तो जैसे मान लेते हैं, जैसे मान लेते हैं कि ऊपर वाले ब्रांच में जो करंट गया वो करंट गया I1, और जो नीचे वाले ब्रांच में करंट गया वो करंट गया I2। कितना गया, करंट गया I2, ठीक है। अब यहां पे ना एक बात है, यहाँ पे करंट डिवाइड तो हो चुका है, यहाँ पे करंट तो बाकायदा से डिवाइड हो चुका है। अब हमको ये निकालना है कि ऊपर वाले ब्रांच में क्या करंट गया और नीचे वाले ब्रांच में क्या करंट गया, बस वो निकालना है, ठीक है। अब मेरी बात सुनना कैसे निकालते हैं। देखो जब तुमको I1 निकालना है, जब तुम्हें क्या निकालना है, I1 निकालना है, मतलब ऊपर वाले में क्या करंट गया, उसका फंडा ये होता है main current I into opposite resistance, into opposite resistance मतलब R2। तो पहला फंडा क्या सिखाया मैंने, अगर आपको I1 निकालना है ना, इसका बेसिक फॉर्मूला क्या होता है, main current into opposite resistance. तो अगर ऊपर वाले में करंट निकालना है तो रेजिस्टेंस ले नीचे वाले को, ऑपोजिट रेजिस्टेंस अपॉन नीचे क्या हो जाएगा, समेशन ऑफ रेजिस्टेंस, ठीक है। एक बार को ये वाला फॉर्मूला दिमाग में अटका ले, बाकी मैं इसका प्रूव करवाता हूं अभी देखो, ठीक है। और उसके बाद अगर तेरे को I2 निकालना है, क्या निकालना है, I2 निकालना है, भाई जल्दी बताओ यार, खुद सोचो खुद सोचो खुद सोचो क्या हो सकता है। अगर I1 निकालना था तो main current into opposite resistance कर दिया, अपॉन क्या आ गया, सम ऑफ रेजिस्टेंस। वैसे ही जब मुझे I2 निकालना होगा, क्या निकालना होगा, I2 निकालना होगा, तो क्या हो जाएगा, main current into opposite resistance. तो ऑपोजिट क्या होता है, R1, नीचे वाली बिल्कुल चेंज नहीं होगी, R1 plus R2 ही रहेगी, ठीक है। एक बार जरा स्क्रीनशॉट ले लो और बताओ ये जो मैंने अभी बस ये जो फॉर्मूला बताया क्या वो चमका, बस इतना बताओ, ये जो फॉर्मूला मैंने आप लोग को बताया है क्या वो फॉर्मूला आपको चमका, इतना भर बताओ। बहुत लोग उत्तराखंड से यार, क्या बात है। यस सर चमका, okay Aishwarya ji, okay Aishwarya ji, okay Krishna Mohan Sharma, okay. चलो चलो चलो, डन डन डन, आगे बढ़े आगे बढ़े आगे बढ़े। यस सर चमका, ओके। चलो भाई लोग, अब एक बात होती है कि सर फॉर्मूला था आपने लिख दिया, ठीक है, बट एग्जैक्टली क्या ये बाकायदा काम करेगा, तो बिल्कुल काम करेगा। भाई कैसे काम करेगा आप जरा सुनते हुए चलना, ठीक है, बस यहां ध्यान दे कैसे काम करेगा। देखो भाई एग्जाम्पल दे रहा हूं, एग्जाम्पल, ठीक है, एग्जाम्पल दे रहा हूं तुम्हारे हिसाब से। देखो क्या हो रहा है, दो रेजिस्टेंस लिए मैंने, ठीक है। ये ऊपर वाला रेजिस्टेंस जो है ना वो टेन ओम्स का लिया, ठीक है, और जो नीचे वाला रेजिस्टेंस लिया मैंने ये लिया है फाइव ओम्स का। कितने का लिया मैंने? फाइव ओम्स का लिया है, ठीक है। अब एक बात सुनना, जितना रेजिस्टेंस नीचे है ना उसका डबल रेजिस्टेंस ऊपर है, पक्का। जितना रेजिस्टेंस नीचे है उसका डबल रेजिस्टेंस ऊपर है। बेटा अगर रेजिस्टेंस ज्यादा होता है तो करंट पे क्या फर्क पड़ता है? क्या बोला मैंने? अगर रेजिस्टेंस ज्यादा होगा तो करंट कम हो जाएगा ना, तो यहां पे जब रेजिस्टेंस डबल हो गया है तो करंट हाफ हो जाना चाहिए। इसका मतलब ये कि जितना करंट यहां जाएगा ना, ध्यान देना अच्छे से, जितना करंट यहां जाएगा ना उसका आधा करंट ऊपर जाएगा। क्यों? Because ऊपर वाले रास्ते में परेशानियां डबल हो गई हैं, ऊपर वाले रास्ते में रेजिस्टेंस जो है वो डबल हो गया है, ठीक है। अब मान ले फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल पकड़ इसका, मान ले फॉर एग्जाम्पल यहां पे जो करंट आ रहा है वो आ रहा है नाइन एम्पियर, तो जो मेन करंट है उसकी वैल्यू कितनी आ रही है? Nine ampere. अब भाई यार ये ऊपर वाले में कितना करंट जाएगा, I one कितना होगा, और ये नीचे वाले में कितना करंट जाएगा, आई टू कितना होगा, ये निकालना है अपने को। क्या निकालना है? I one की वैल्यू, आई टू की value. Now go with the formula, now go with the formula, ध्यान दो। फॉर्मूला क्या था? अगर I one निकालना है तो मेन करंट I one, अगर I one निकालना है तो main current into opposite resistance upon summation of resistance, ठीक है। अगर आई टू निकालना है मतलब यहां निकालना है तो main current into opposite resistance upon summation of resistance, बस उतना करना है। ध्यान दो, अप्लाई करते हैं इसको, ठीक है। मुझे I one निकालना है, मुझे क्या निकालना है? I one, main current into opposite resistance upon summation of resistance. सुनते हुए चलना अच्छे से। कितना आ रहा है मेन करंट? Nine ampere. अच्छा इसको सुनो तो, ये पहले वाले में है तो R1 मान ले, ये दूसरे वाले में है तो R2 मान ले, ठीक है। तो main current into opposite resistance, जब मैं I1 निकालना चाहूंगा तो ऑपोजिट में क्या रेजिस्टेंस है? फाइव ओम्स का है। अपॉन नीचे क्या आ जाएगा? समेशन ऑफ रेजिस्टेंस, दस प्लस पांच करेंगे तो पंद्रह, दस प्लस पांच करेंगे तो पंद्रह, फिफ्टीन थ्री जा कटेगा ये, ठीक है। तो क्या बच जाएगा? नाइन बाई थ्री, और नाइन बाई थ्री कितना होता है? Three ampere. Nine by three कितना होता है? Three ampere. अब जरा कॉमन सेंस लगाना, अगर नौ एम्पियर आया उसमें से ऊपर चला गया थ्री एम्पियर तो नीचे कितना जाएगा? जल्दी बताओ यार। अगर नाइन एम्पियर आया ऊपर चला गया थ्री एम्पियर तो नीचे कितना बचा? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ आंसर क्या होगा, आगे बढ़ेंगे। नीचे वाले में से कितना करंट पास होगा? क्या बात है नौरेंद्र, छह का पास होगा, बिल्कुल जबरदस्त, क्या बात है, जबरदस्त, बहुत बढ़िया। Akhtar ji good evening, very good evening. क्या बात है, सब कह रहे हैं कि छह, अरे आंसर ही दे दिया ऐश्वर्या जी ने बहुत तरीके से, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। चलिए आगे बढ़े बेटा, ओके। अब ध्यान दीजिएगा, अब मैं ना इसको वैसे भी निकाल सकता हूं, आई टू, तो क्या हो जाएगा? Main current into opposite resistance, तो ऑपोजिट में क्या हो जाएगा? आर वन अपॉन नीचे क्या हो जाएगा? समेशन ऑफ रेजिस्टेंस, बोले तो R one plus R two, ठीक है। अब ध्यान दे, मेन करंट क्या था? Nine ampere, into opposite resistance मतलब आर वन, ठीक है, अपॉन नीचे क्या हो जाएगा समेशन ऑफ रेजिस्टेंस, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा नाइनटी बाई फिफ्टीन, कितना हो जाएगा नाइनटी बाई पंद्रह, और इसका आंसर क्या आ जाएगा छह एम्पियर, ठीक है। तो अगर आपको ये वाला फंडा आता है ना, ये वाला फंडा, तो आपका हेल्प बहुत ज्यादा अच्छा हो जाता है, ठीक है। तो आपको ये पता होना चाहिए this is the current division rule, this is the current division rule. तो पहले एक काम करो, सीक्वेंस में इसका स्क्रीनशॉट ले लो, एक बार सीक्वेंस में इसका स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी। हे बिलाल अख्तर, क्या बात है, कूल बॉय। चलो एवरीबॉडी, चलो एवरीबॉडी, ले लिया इसका स्क्रीनशॉट जल्दी। Three two one ready go done, हो गया इसका स्क्रीनशॉट पक्का। चलो ओके ओके ओके, अच्छा इन हार्ट, क्या बात है, जय महाकाल अभिषेक, जय महाकाल। संस्कृत का पढ़ाओगे। चलो ये वाला हो गया ना बेटा। अब जरा ये इसका भी ले लो स्क्रीनशॉट, जल्दी करो तभी तो आगे बढ़ेंगे। इसका स्क्रीनशॉट ले लिया बेटा, पक्का डन। चलो आगे बढ़े। पूरा ऑडियो वीडियो क्लियर है क्या? कुछ लैग तो नहीं कर रहा? अच्छा गैलरी फुल है, मार्वल बोल रहा है गैलरी फुल है। आ, कर दीजिए रिकॉर्डेड में, छोटा चैप्टर है, एक वीक में हो जाएगा। रिकॉर्डेड में ईएम वेव्स कर दूं क्या? चलो ठीक है, मैं ट्राई करता हूं, मैं कंफर्म कर दूंगा। अगर मैं कर दूंगा ना तो मैं कंफर्म कर दूंगा तुमको मंडे को, ठीक है। चलो ओके डन, ओके ऐश्वर्या, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, सजेशंस मेरे को मिल गए, मैं बिल्कुल कर दूंगा, ठीक है। ओके आगे बढ़े बेटा। तो ये वाला कंफर्म हो गया। ये होता है करंट डिवीजन रूल। ये क्या होता है? पूरा का पूरा करंट डिवीजन रूल। इसको आपने नोट भी कर लिया होगा, मिटाते हैं इसको। चलो ठीक है, this is all done, this was about current. इसके पहले वाला क्या करवाया अभी? करंट डिवीजन रूल करवा दिया, ठीक है। अब करवाते हैं आपको पोटेंशियल डिवीजन रूल। जरा गौर करिएगा, करंट डिवीजन रूल ना कभी सीरीज में नहीं लगता। क्यों? जैसे मान ले अगर मैं सीरीज की बात करता हूं, अगर मैं सीरीज की बात करता हूं, ये रजिस्टर पहला वाला है, ये रजिस्टर दूसरा वाला है, ठीक है। तो जो करंट इसको मिला वही करंट आगे बढ़ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे करंट डिवाइड होता ही नहीं है, तो सीरीज कॉम्बिनेशन में कभी करंट डिवीजन रूल नहीं लगता, ठीक है। सिमिलरली अगर आप पैरेलल की बात करें, किसकी बात करें? अगर आप बात करते हैं पैरेलल कॉम्बिनेशन की, तो एक रजिस्टर ऊपर एक रजिस्टर नीचे, ठीक है। तो अगर मान ले अगर यहाँ पे 10 वोल्ट का पोटेंशियल ड्रॉप हो रहा है, तो सिंस दोनों पैरेलल में है बेटा, तो पैरेलल में क्या होता है? पोटेंशियल सेम होता है। तो अगर ऊपर 10 वोल्ट का ड्रॉप है तो नीचे भी कितने का ड्रॉप होगा? 10 वोल्ट का। तो पैरेलल में पोटेंशियल कभी डिवाइड नहीं होता। तो अगर हमें पढ़ना है potential division rule, since parallel में पोटेंशियल डिवाइड नहीं होता है, तो पोटेंशियल कहां डिवाइड होता होगा? सीरीज में होता होगा। तो पोटेंशियल डिवीजन रूल को पढ़ने के लिए हमको सीरीज कॉम्बिनेशन पे जाना पड़ेगा। पक्का डन, आगे बढ़े, ठीक है। अब जरा देखो कैसा होता है तुम्हारे पास पोटेंशियल डिवीजन रूल।
आ जाओ आ जाओ जल्दी आ जाओ, पोटेंशियल डिवीजन रूल पे आ जाएंगे, उसके बाद फिर कन्वर्जन्स पे चलते हैं। पोटेंशियल डिवीजन रूल, ठीक है। देखो भाई साहब क्या होता है पोटेंशियल डिवीजन रूल में, पक्की बात है, जैसे करंट डिवीजन रूल सीरीज में अप्लाई नहीं होता because series में करंट कांस्टेंट होता है, तो करंट डिवीजन रूल को पढ़ लिया पैरेलल में, तो वैसे ही पोटेंशियल डिवीजन रूल कभी भी पैरेलल में अप्लाई मत करना because parallel में तो पोटेंशियल सेम होता है, तो पोटेंशियल कहां डिवाइड होता होगा, सीरीज कॉम्बिनेशन में डिवाइड होता होगा, पक्का। तो potential division rule is to be applied in the series combination. भाई साहब ये रहा पहला रेजिस्टर और ये रहा दूसरा रेजिस्टर, ठीक है। मान लो मान लो मान लो एक सेल लगा दिया, इस सेल का वोल्टेज कितना है, V के बराबर है, इसका रेजिस्टेंस कितना है, R1 के बराबर है, इसका रेजिस्टेंस कितना है, R2 के बराबर है। जब इसमें से करंट पास करेगा तो ऑब्वियसली पोटेंशियल ड्रॉप तो आएगा, ठीक है। तो भाई साहब कुछ पोटेंशियल ड्रॉप यहां पे आएगा, इसको बोलेंगे V1, पहले वाले का क्रॉस का पोटेंशियल ड्रॉप, उसके बाद कुछ पोटेंशियल ड्रॉप यहां पे आएगा, इसको बोलेंगे V2, इसका मतलब दूसरे वाले का पोटेंशियल ड्रॉप, इसका मतलब दूसरे वाले का पोटेंशियल ड्रॉप, ठीक है। अब मेरी बात पर जरा अच्छे से गौर करना, जब तुमको ये निकालना है कि पहले वाले में क्या पोटेंशियल ड्रॉप आया, क्या निकालना है, पहले वाले में क्या पोटेंशियल ड्रॉप आया, देख फॉर्मूला क्या होता है, main potential into same resistance, ठीक है। करंट वाले में क्या था पता है, main current into opposite resistance था, तो वो था करंट डिवीजन रूल में। ये पोटेंशियल वाले में क्या होता है, main potential into same resistance, ठीक है, इनटू सेम रेजिस्टेंस। तो करंट वाले में main current into opposite resistance और पोटेंशियल वाले में main potential into same resistance. तो अगर मुझे यहां का पोटेंशियल ड्रॉप निकालना है तो यहीं का रेजिस्टेंस अपॉन नीचे वाली बिल्कुल बरकरार है R one plus R two, ठीक है, ये रहा फॉर्मूला, ठीक है। वैसे ही क्या हो जाएगा जब मुझे V2 निकालना है, main potential into same resistance, ठीक है, सेम रेजिस्टेंस बोले तो R2 upon नीचे क्या हो जाएगा भाई साहब जनता R1 plus R2, नीचे क्या हो जाएगा जनता R1 plus R2। बताओ बताओ बताओ, ये वाला पूरा फंडा क्लियर हुआ क्या, जल्दी बताओ। चलो राधे राधे एवरीबॉडी, राधे राधे। बताओ भाई लोग समझ में आ गया क्या, जल्दी बताओ, पक्का क्लियर है? स्क्रीनशॉट ले लो भाई, इसका स्क्रीनशॉट ले लिया, क्लियर है? शगुन शर्मा जी पूछ रही हैं कि सर आप क्या पढ़ाते हो, भाई को इसको बताओ क्या पढ़ाते हैं यार, जल्दी बताओ। प्रिया जी ने जो एक बात बोली है बहुत ही डीप बात बोली है, बहुत ही ज्यादा डीप बात बोल दी इन्होंने कि किसके चक्कर में मत पड़ो यार, लाइफ बर्बाद हो जाएगी, अपने गोल पर फोकस कर। चलो चलो चलो, डन डन डन, पायल जी ने बता दिया, ओके डन, आगे बढ़े अब। हाँ सोनम जी आप अभी लेट आए क्या आप?
सिस्टम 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 मार्वल, ठीक है। देखिए मैम मैंने बस ये कहा था, देखिए पोटेंशियल जो होता है वो कहां पर डिवाइड होगा सीरीज कॉम्बिनेशन में, तो यहां पे इसका रेजिस्टेंस R1 था, इसका रेजिस्टेंस R2 था, मेन पोटेंशियल वाज V के बराबर, ठीक है। मान लीजिए कभी कभी ऐसा होता है ना, जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल अगर ये 10 वोल्ट का सेल है, ठीक है, तो यहाँ 4 वोल्ट जाएगा, यहाँ 6 वोल्ट जाएगा। मान लीजिए अगर ये 10 वोल्ट का है तो शायद यहाँ 2 वोल्ट जाए, वहां 8 वोल्ट जाए, ठीक है। तो अल्टीमेटली पोटेंशियल जो है वो डिवाइड होने वाला है, ठीक है। इसका जो पोटेंशियल होगा वो यहाँ पर और यहाँ पर डिवाइड होगा, तो एग्जैक्टली वो कितना डिवाइड होगा, तो अगर मुझे V1 निकालना है तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, main potential into same resistance upon summation of resistance. वैसे ही अगर मुझे V2 निकालना है तो क्या करूंगा, main potential into same resistance R2 upon नीचे क्या आता है, समेशन ऑफ रेजिस्टेंस, ठीक है। तो बस फॉर्मूला लिखने का वो तरीका भर था, ठीक है। ओके डन क्लियर, क्या बोलते हो, आगे बढ़ जाएं? ले लिया था sir, okay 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 done, clear हो गया। सोनम जी बताइए कुछ क्लियर हुआ आपको? सोनम जी बताइए क्लियर हुआ? कौन है ये, कौन है, कौन है, कौन है, कौन है भाई ये मिसबिहेविंग वाला कौन है? चलो देखते हैं, देखते हैं कौन है, कौन है, कौन है, मिल तो नहीं रहा। हाँ सोनम जी बोलिए बोलिए बोलिए, क्या पॉइंट है आपका, बताइए बताइए बताइए। पूरा क्लियर हुआ बेटा जो मैंने बताया अभी? Hi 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 everybody, hi, yes okay thanks. चलो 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 एक बार वापस चेक करना, मेरे ख्याल से आप लेट आए थे, ठीक है। एक बार ना वापस से लेक्चर को हल्का सा देख ले पीछे करके, ठीक है, पूरा पल्ले पड़ जाएगा। चलो okay done, that was about potential division rule, ठीक है। तो करंट डिवीजन रूल भी करवा दिया और पोटेंशियल डिवीजन रूल भी बता दिया। अब जरा आते हैं भाई साहब कन्वर्जन के ऊपर कि कैसे आप कन्वर्ट करने वाले हैं किसी भी गैल्वेनोमीटर को एमीटर के अंदर और कैसे आप कन्वर्ट करने वाले हैं किसी भी गैल्वेनोमीटर को Voltmeter के अंदर, ठीक है। तो एग्जैक्टली क्या होता है ना वो समझने के लिए एक बार समझो कि यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, एमीटर का बेसिक फंडा क्या होता है, ठीक है। देखो भाई तुमको अगर हल्का सा मैं याद दिलाऊं ना, तुमको मैंने पढ़ा के रखा हुआ था, there was something called as shunt. क्या था? There was something called as shunt, S H U N T, ठीक है। उसमें क्या होता है, ऐसे मान ले मेरे पास एक डिवाइस है, ठीक है, let this be the galvanometer, ठीक है। और मैंने कहा था कि ये बड़ा ही डेलिकेट डिवाइस है, ये बड़ा ही डेलिकेट डिवाइस है, इसमें से अगर ज्यादा करंट पास कर गया तो ये जल जाएगा, फट जाएगा, मर जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, गैल्वेनोमीटर मान लो कि बड़ा ही डेलिकेट डिवाइस है, इसमें से ज्यादा करंट पास नहीं करना चाहिए, अदरवाइज इसकी दुर्गति हो जाएगी। तो आप एक काम करा करिए, आप क्या करेंगे, आपको पता था कि अगर आप चाहते हैं कि इसमें से कम करंट पास करें तो आपने इसके ऊपर लगा दिया है एक लो रेजिस्टेंस डिवाइस। क्या लगा दिया आपने इसके ऊपर? आपने इसके ऊपर लगा दिया एक लो रेजिस्टेंस डिवाइस और उसको कहा गया और उसको कहा गया शंट। क्या कहा गया इसको? शंट कहा गया, ठीक है। जैसे मान लेना, अगर मान ले यहां से ना अगर 100 एम्पियर आ रहा है, करंट कितना आ रहा है यहां से, मान ले अगर 100 एम्पियर का करंट आ रहा है तो ऊपर वाले ब्रांच में इतना कम रेजिस्टेंस है भाई साहब, ऊपर वाले ब्रांच में इतना कम रेजिस्टेंस है कि 100 एम्पियर में से 99 एम्पियर तो ऊपर ही निकल गया, बच गया भाई, ये बच गया, ठीक है। अगर ये नहीं होता ना, अगर ये नहीं होता ना तो पूरा 100 इसको लगता और जो इसकी दुर्गति होती, ठीक है। तो इसको बचाने के लिए हमने क्या करा, पैरेलल में एक डिवाइस लगा दिया, पैरेलल में एक वायर लगा दिया जिसका नाम था शंट रेजिस्टेंस। इसका रेजिस्टेंस बहुत ही लो होता है, तो मैक्सिमम करंट ऊपर वाले में से पास कर गया और फिर यहां से जो बचा कुचा करंट है एक एम्पियर पास करेगा और एक एम्पियर तो ये झेल लेगा, एक एम्पियर तो ये झेल लेगा। ऐसे जाकर के ये जो डिवाइस है वो सेफ गार्ड हो जाता है, ऐसे जाकर के जो ये डिवाइस है उसकी सेफ गार्डिंग हो जाती है, ठीक है। ये वाला बेसिक फंडा था फॉर शंट, ठीक है। कोई भी आपसे पूछ ले शंट क्या होता है, आपको दो चीजें पता होनी चाहिए। पहली बात तो क्या, shunt is a low resistance wire, shunt is a low resistance wire and it should be placed in parallel, and it should be placed in parallel, ठीक है। इतनी बात पूरी क्लियर होगी आप लोग को आई गेस। इसका स्क्रीनशॉट लेना है क्या, करवाया हुआ है पहले भी। Three two one ready go, done, हो गया होगा। चलो अब जरा देखो भाई साहब एमीटर के बारे में क्या क्या कहानियां लिखी हुई हैं, पढ़ो पढ़ो पढ़ो, एक बार देख लो। बस एक नाम दिया गया बेटा उसको, कौशल्या जी उसको बस नाम दिया गया, कौशल्या जी बस उसको नाम देके रखा हुआ है, शंट का बस नाम देके रखा हुआ है, और भी कुछ दे सकते थे, ठीक है। शंट देके रखा है। वैसे बता एक बात देखो बताता हूं, शंट का ना, शंट का मतलब ही होता है पैरेलल और कैस्केड वर्ड का मतलब होता है सीरीज, ठीक है। अगर मैं शब्दों पे खेलूं तो ऐसा बोल सकता हूं कि शंट वर्ड का इटसेल्फ मतलब होता है पैरेलल और कैस्केड का मतलब होता है सीरीज। आ, ये चैप्टर है तीन तारीख को डन, तीन तारीख को, तीन तारीख को डन, ठीक है Aishwarya ji, okay okay okay. Naitik Raj Mishra, you are new student, आजा भाई आजा, सही है सर, सही है सही है सही है, ओके मार्वल बिल्कुल, चले डन, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो ये अब जरा सुनना क्या लिखा है एमीटर के बारे में, देखो भाई क्या है। An ammeter is a low resistance galvanometer, एक ऐसा गैल्वेनोमीटर है, एमीटर क्या है, एक ऐसा गैल्वेनोमीटर है जिसका रेजिस्टेंस बहुत ही कम होता है। It is a low resistance galvanometer, ammeter is a low resistance galvanometer. बेटा जो ये टर्म्स यहाँ पे लिखे हुए हैं ना, ये अति महत्वपूर्ण टर्म्स हैं, ठीक है, इन पे बहुत जबरदस्त तरह से आपको ध्यान देना चाहिए, ठीक है। तो एमीटर क्या होता है, ammeter is a low resistance galvanometer, it is used to measure the current in a circuit. Obviously ammeter is used to measure current in a circuit, it is a low resistance galvanometer.
और गैल्वेनोमीटर को हम कैसे कन्वर्ट करेंगे एमीटर में, इसका एक बहुत सिंपल तरीका होता है कि इसके लिए एक एक शंट ले लो, उसको पैरेलल में लगा दो। कैसे कर दो, लिखा हुआ है a galvanometer can be converted into an ammeter by using a low resistance wire, by using a low resistance wire in parallel. और ये जो लो रेजिस्टेंस वायर पैरेलल में लग जाता है ना बेटा, इसी को शंट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Shunt. The resistance of this wire depends upon the range of the galvanometer, बताऊंगा उसके बारे में, ठीक है। अब उसके बाद ना एक चीज और समझ लो। देखो भाई, अभी तुम्हारा दिमाग बस दो जगह जाना चाहिए। पहली बात तो क्या कि अगर मैं किसी भी गैल्वेनोमीटर को एमीटर में कन्वर्ट करना चाहता हूं, क्या बोला मैंने, अगर मैं किसी भी गैल्वेनोमीटर को एमीटर में कन्वर्ट करना चाहता हूं तो उसके लिए पैरेलल में क्या लगा दो, बस एक शंट लगा दो, वो कन्वर्ट हो जाता है, करंट मेजर करना शुरू कर देता है, ठीक है। और उसके बाद यहां पे एक टर्म लिखा हुआ है फिगर ऑफ मेरिट, यहां पे एक टर्म लिखा हुआ है फिगर ऑफ मेरिट क्या होता है, तो के का मतलब होता है figure of merit use in the galvanometer. अब ना भाई साहब, ये जो पहले के दो पॉइंट लिखे हुए हैं, बाकी तीसरे वाले को छोड़ो, तीसरा वाला पॉइंट तो मेरे ऊपर है, तीसरा वाला पॉइंट तो मैं भी करवा रहा हूं, लेकिन जो ये दो पॉइंट लिखे हुए हैं, क्या आपको वो दो पॉइंट समझ में आ गए? जल्दी बताओ यार। हाँ सर, प्रिया जी ने सही बोला है। तो प्रिया जी ने क्या बोला है, क्या मैंने कुछ मिस किया है प्रिया जी का? जल्दी बताओ भाई लोग, जो यहां पे जो पहले के दो पॉइंट्स लिखे हुए हैं, क्या आपको वो दो पॉइंट्स पूरा समझ में आ गए हैं? जल्दी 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 बताओ भाई लोग। Thanks a lot Marvel, एकदम लल्लन टॉप। चलें चलें चलें, GT editor thanks a lot भाई, thanks a lot, thanks a lot, thanks a lot. चलें आगे बढ़े क्या? अब मैं आगे बढ़ूं क्या? ये वाला पूरा समझ में आ गया, सेकंड वाला वंस मोर करवा रहा हूं। इतिहास नहीं पढ़ाते हैं ब्लूबेरी जी, इतिहास हम नहीं पढ़ाते हैं। चले चले चले, एक सेकंड सर, ये लोग पढ़ने नहीं आते, बाबू सोना करने आते। चलो चलो चलो, एक सेकंड कृष्ण मोहन शर्मा, एक बार यार पता नहीं क्या लिखा, मैंने कुछ मिस कर दिया, मैंने कुछ मिस कर दिया क्या? चलो दो मिनट दो मिनट दो मिनट दो मिनट यार, यहाँ पे आते हैं दूसरे वाले पॉइंट पे, किसी को डाउट आ रहा है, ठीक है। A galvanometer can be converted into a voltmeter by using a very low resistance, ठीक है। अगर कभी भी तुझे किसी भी गैल्वेनोमीटर को बेटा अगर एमीटर में कन्वर्ट करना है, उसके लिए बस एक काम कर दे। क्या काम करना है उसके लिए? उसके लिए बस एक काम करना है, शंट, मतलब एक लो रेजिस्टेंस वायर को पैरेलल में प्लेस कर देना, that's it. अब उससे वो कैसे कन्वर्ट होगा वो बताता हूं मैं, ठीक है। और तीसरे वाले पॉइंट पे आता हूं कि फिगर ऑफ मेरिट क्या होता है। फिगर ऑफ मेरिट क्या होता है, अब जरा पहले वो सुन लो। देखो भाई, फिगर ऑफ मेरिट, कैसे करते हैं इसको रिप्रेजेंट, फिगर ऑफ मेरिट को कैसे करते हैं, ठीक है। मान लो फॉर एग्जांपल, देखना बेटा ध्यान से, <clears throat> मान लो हमारे पास एक गैल्वेनोमीटर है, ठीक है, ये उसका नल डिफ्लेक्शन पॉइंट है जीरो, ठीक है, उसके बाद first deflection, second deflection, third deflection point, वहीं लेफ्ट में फर्स्ट डिफ्लेक्शन, सेकंड डिफ्लेक्शन और थर्ड डिफ्लेक्शन पॉइंट। चलेगा आपको इतना पक्का, ठीक है। अब जरा ध्यान दीजिएगा क्या होता है बेटा इसके अंदर। मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल कि ये हमारे पास उसका डायल था, ठीक है, हमारे पास डायल था उसका, और उसके बाद वायर तो लगा ही हुआ ना यार, वायर तो लगा ही होगा इसके अंदर, ठीक है। अब इस वायर में से ना करंट पास कर रहा था आई के बराबर, इस वायर में से करंट पास करा आई के बराबर, ठीक है। जैसे करंट पास करा तो गैल्वेनोमीटर में ना जो डिफ्लेक्शन आया ना, गैल्वेनोमीटर में जो डिफ्लेक्शन आया ना वो वन स्केल का डिफ्लेक्शन आया। ये आपको आया समझ, बस एक स्केल का डिफ्लेक्शन आया, ठीक है। तो कितने करंट ने, ध्यान देना अच्छे से, डिफ्लेक्शन कितना भी आ सकता है, बट मैं अभी क्या बोल रहा हूं कि डिफ्लेक्शन बस वन स्केल का आ रहा है, ठीक है। तो कितने करंट की वजह से वन स्केल डिफ्लेक्शन आया है, उस करंट को, उस करंट को कहा जाता है फिगर ऑफ मेरिट। क्या बोला मैंने? एक स्केल डिफ्लेक्शन, बस एक स्केल का डिफ्लेक्शन, ठीक है। तो वन स्केल डिफ्लेक्शन प्रोड्यूस करने के लिए जो करंट रिक्वायर्ड होता है उसे कहा जाता है फिगर ऑफ मेरिट, ठीक है। तो करंट रिक्वायर्ड लिख लो मेरे साथ साथ, लिखते हुए चलो। Current required to produce one scale deflection, current required to produce one scale deflection is called figure of merit. <clears throat> इसी को कहा जाता है is called the figure of merit. एक स्केल के डिफ्लेक्शन को प्रोड्यूस करने के लिए जो करंट की रिक्वायरमेंट होती है उसे कहा जाता है फिगर ऑफ मेरिट। क्या आपको ये वाली बात चमक गई? जल्दी बताओ, जल्दी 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 बताओ, क्या आपको ये वाली बात समझ में आ गई है? जल्दी जल्दी। ओके कृष्ण मोहन चमका, कैसे करंट वाला नहीं, एक बार फिर से बताइए, नहीं आया समझ में, ठीक है, एक को नहीं आया, देख ले भाई क्या हो रहा है भाई, कौन प्रिया, कौन क्या दिख रहा है मैसेज प्रिया का? चलो यार एक बार मैं तो यहीं पे आ जाऊं, चमक गया ना? हाँ जी, तो हम ये बोल रहे थे, देखिए क्या होता है, ये गैल्वेनोमीटर था, गैल्वेनोमीटर में से जब भी कभी करंट पास करेगा तो गैल्वेनोमीटर में क्या होगा, डिफ्लेक्शन आएगा। तो अगर गैल्वेनोमीटर में बस एक स्केल का डिफ्लेक्शन आया तो उस एक स्केल के डिफ्लेक्शन को प्रोड्यूस करने के लिए जो करंट रिक्वायर्ड होगा that current will be just called as the figure of merit. क्या बोलेंगे उसको? फिगर ऑफ मेरिट, ठीक है। ये वाली बात समझ में आ गई, चमका, क्लियर हो गया। चलो अब जरा ध्यान देना, यहाँ पे लिखा हुआ था कि किसी भी गैल्वेनोमीटर को अगर आपको एमीटर में कन्वर्ट करना है तो बस ये करिए कि एक लो रेजिस्टेंस को पैरेलल में लगा दो, ठीक है। अब जब वो लगाएंगे तो एग्जैक्टली कहानी क्या होगी, फॉर्मूला क्या बनेगा, वो सुनना मेरी बात अच्छे से, ठीक है। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, अब शुरू कर रहे हैं मेन टॉपिक, ठीक है। अब शुरू कर रहे हैं main topic, galvanometer into ammeter. Galvanometer को ammeter में कैसे कन्वर्ट किया जाए, इसका सबसे सही सबसे सटीक जो पहला वन लाइनर होता है वो ये होता है कि लो रेजिस्टेंस, जिसको हम शंट कहते हैं, ठीक है, S, a low resistance shunt should be placed in parallel, a low resistance shunt should be placed in parallel या should be in parallel, ठीक है। अब मेरी बात पे गौर करिएगा बहुत तरीके से। आ जाओ, शुरू करें शुरू करें। अब जो यहाँ लिख रहा हूं ना बेटा, नंबर उसी के हैं, ध्यान देना ध्यान देना। जब ये सवाल आएगा ना कि गैल्वेनोमीटर को जरा कन्वर्ट करिए ammeter में, तो जो नंबर आपको मिलने वाले हैं ना, पहले तो जो पॉइंट्स यहाँ पे लिखे हुए हैं उसको छाप लेना तरीके से, ठीक है। स्लाइड्स के अंदर मैं जो पॉइंट्स यूज कर रहा हूं ना, उनका इंपॉर्टेंस बहुत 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 ज्यादा है, ठीक है। और उसके बाद अब मैं जो लिखवाने वाला हूं वो लिख लेना। एक बार इसका स्क्रीनशॉट लो जल्दी, three two one ready go done, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेना बहुत जरूरी है इसका भाई। अब आते हैं मेन चीजों के ऊपर, ठीक है। देख कैसे करेंगे यहाँ पे काम, सुनो। यहाँ पे जी का मतलब दो तरह की चीजें हैं यहाँ पे। पहली बात तो गैल्वेनोमीटर को कर रहा है रिप्रेजेंट, उसके बाद गैल्वेनोमीटर के रेजिस्टेंस को भी जी से ही करेंगे रिप्रेजेंट, ठीक है। चलेगा ना आपको इतना। अब उसके बाद क्या हो रहा है देखो भाई, अगर आप इसे कन्वर्ट करना चाहते हैं किसमें, ammeter में, तो एक लो रेजिस्टेंस डिवाइस को ऐसे पैरेलल में लगा दीजिए, ठीक है। लगा दिया आप लोगों ने, इसको नाम देंगे शंट एस, ठीक है। इसका मतलब इसका रेजिस्टेंस क्या हो गया, एस हो गया, ठीक है। तो जी है गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस, एस है वो उस वाले ऊपर वाले वायर का रेजिस्टेंस जिसको शंट कहा जाता है, it's as simple as that, ठीक है। अब भाई जो करंट आ रहा होगा, मान लेते हैं मान लेते हैं मान लेते हैं कि जो करंट आ रहा होगा वो मेन करंट आ रहा होगा आई, चलेगा आपको इतना। अब आई में से जो करंट गैल्वेनोमीटर में चला गया इसको आईजी बोल दूं क्या, जो करंट गैल्वेनोमीटर में चला गया इसको आईजी बोल दूं, ठीक है बेटा। अब आई में से बेटा इसी के नंबर है, बोल चुका हूं मैं, गैल्वेनोमीटर को ammeter में कन्वर्ट करना है तो जो बना रहा हूं ना यहाँ पे और जो स्लाइड में लिखा हुआ है नंबर उसी के हैं, ठीक है। तो बहुत एक तरफा तरह से दिमाग यहीं पे अटकाते हुए चलो, ठीक है। आई आया और बड़ी सिंपल चीज है, आईजी यहां चला गया बेटा। अगर आई में से आईजी यहां चला गया है तो ऊपर कितना जाएगा, कौन सा रॉकेट साइंस है भाई। अगर आई में से आईजी यहां चला गया तो यहां कितना जाएगा, आई माइनस आईजी।
क्या बोलते हो भाई लोग, पक्का? आई में से आई जी गया तो ऊपर कितना गया, आई माइनस आई जी, तो वहां से घूमते हुए आ जाएगा आई माइनस आई जी। फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखो यहां से पहुंचा आई जी, यहां से पहुंचा आई माइनस आई जी, तो आई जी आई जी मिलकर कैंसिल, तो क्या बचेगा, आई बचेगा, और I current फिर ऐसे निकल लेगा। बोलो हाँ, आया आपको समझ, ठीक है। अब ये जो कॉम्बिनेशन आपको दिखाई दे रहा है, this is basically a parallel combination. ये कैसा कॉम्बिनेशन है, ये है पैरेलल कॉम्बिनेशन। और पैरेलल कॉम्बिनेशन में एक, एक तरफा बात क्लियर है कि पोटेंशियल कांस्टेंट रहता है। क्या कांस्टेंट रहता है, पोटेंशियल कांस्टेंट रहता है। तो उसको मैं लिख देता हूं, इन पिंक से नहीं लिखेंगे, in parallel combination, in parallel combination potential is constant या पोटेंशियल is same, ठीक है। देयरफॉर जितना पोटेंशियल ऊपर है उतना पोटेंशियल नीचे है, ठीक है। तो जितना पोटेंशियल शंट वाले में जाएगा उतना ही पोटेंशियल का ड्रॉप गैल्वेनोमीटर वाले में होगा। क्या आपको ये वाली बात समझ में आ रही है? जल्दी बोलो, बड़ी सिंपल सी बात थी यार। क्या आपको इतना पूरा फंडा समझ में आ गया? जल्दी बता दो यार। अरे क्या पॉइंट आ रहा है सर, अगर गैल्वेनोमीटर को सीरीज में लगाएंगे तो क्या होगा? अंजलि जी बता रहा हूं, बहुत प्यारा पॉइंट लिया आपने, दो मिनट के बस। हाँ हाँ सर I understood, but क्या आप बायोलॉजी पढ़ाते हैं? मुझे नीट की तैयारी करनी है। मेरा नाम उमानाथ है। हाँ उमानाथ, देखो भाई यहाँ पर तुम्हारे पूरे का पूरे बेसिक क्लियर कर दिए जाएंगे, और जो मैं क्वेश्चंस लेकर के आता हूँ, जो मैं क्वेश्चंस यहाँ पे करवाता हूँ, वहां से आपका आप एक बार करके देखिएगा, आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि स्कूल लेवल तो क्लियर हो ही रहा है आपका, ठीक है। उसके बाद बाकी टॉप लेवल के लिए भी बेसिक्स बहुत जबरदस्त तैयार हो जाएंगे। अब एक पॉइंट आया था बहुत प्यारा सा कि अगर हम सीरीज में लगा देंगे तो क्या होगा। अगर आप सीरीज में लगा देंगे ना तो वो वोल्ट मीटर में कन्वर्ट हो जाएगा। बस उल्टी, हल्की सी उल्टी बात है, अगर ammeter में कन्वर्ट करना है ना तो क्या करना पड़ेगा, लो रेजिस्टेंस पैरेलल में। क्या बोला भाई साहब, अगर ammeter में कवर करना है तो लो रेजिस्टेंस लगा दो पैरेलल में, अगर आपको इसको वोल्ट मीटर में कन्वर्ट करना है तो हाई रेजिस्टेंस लगा दो सीरीज में, ठीक है। अभी क्लियर कर देता हूं उसको और <coughs> इतना पूरा क्लियर है क्या सर? मैं तो आपके ऊपर फिल्म बनाऊंगा, तैयारी में लगा हूं। मार, मार्वल भाई क्या बात है। चलो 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 डन, चलो एवरीबॉडी आगे बढ़े। अब थम्स अप दे दो यार, सब डन है क्या? चलो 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 यार जल्दी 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 जल्दी। फेंकने में फेंकने में कमी मत करना, मौका मिले तो पीछे भी देखना, और एक बात याद रखना, आगे वाले का पेपर भी अपना ही समझना।
और प्रतीक सर का पढ़ाया हुआ मत भूलना, क्या बेवफा भाई। चलो हाँ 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 भाई शुरू करें, शुरू करें। एक पॉइंट आ रहा है, we can construct voltmeter by using a galvanometer by attaching a resistance in series. हाँ बिल्कुल सही है। अरे भाई कृष्ण मोहन शर्मा का तो कमेंट ही देख लो सब लोग एक बार, बहुत सही लिखा है, बहुत सही लिखा है, बहुत सही लिखा है। आगे बढ़ेंगे, चलो चलो चलो, बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे क्या होता है, अगर डिवाइसेस पैरेलल में लगे हुए हैं तो ऑब्वियसली उनका पोटेंशियल जो है वो सेम हो जाता है, ठीक है भाई। ऊपर वाले में क्या होगा पोटेंशियल, करंट इनटू रेजिस्टेंस, ठीक है। तो करंट क्या है, आई माइनस आई जी, करंट क्या है, I minus I G into resistance क्या है, एस के बराबर, is equal to भाई साहब गैल्वेनोमीटर में क्या होगा पोटेंशियल, आई जी इंटू जी के बराबर। क्या आपको इतनी बात समझ में आ गई है भाई? क्या बहुत सिंपल बात लिख के रखी है। ओम्स लॉ क्या बोलता है, V is equal to I R. अगर शंट का निकालना है मुझे पोटेंशियल, तो शंट वाले में करंट क्या जा रहा है, आई माइनस आई जी, और शंट वाले में क्या रेजिस्टेंस है, एस ही उसका रेजिस्टेंस है, is equal to क्या हो जाएगा, गैल्वेनोमीटर का पोटेंशियल डिफरेंस। गैल्वेनोमीटर में से क्या करंट पास कर रहा है, आई जी, और गैल्वेनोमीटर का खुद का रेजिस्टेंस कितना है, जी के बराबर है। It's as simple as that, ठीक है भाई। मुझे निकालना है शंट, क्या निकालना है, शंट, पक्का क्या हो जाएगा, I G G upon I minus I G. इस वाले फॉर्मूले को दिमाग में अटकाओ, क्या बोलते हो? तो अगर गैल्वेनोमीटर को तुमको ammeter में कन्वर्ट करना है तो बस यहाँ पे इसके पैरेलल में क्या लगा दो, एक लो रेजिस्टेंस डिवाइस लगा दो, ठीक है, एक लो रेजिस्टेंस वायर प्लेस कर दो, जिसे कहा, जिसे कहा जाएगा शंट, उसके रेजिस्टेंस को भी शंट रेजिस्टेंस कहते हैं। और उसके बाद यहाँ पे कहानी जो मोड़ लेगी वो एस का फॉर्मूला आ जाएगा आपके सामने, I G G upon I minus I G, ठीक है। जल्दी बताओ, इतना आया समझ? जल्दी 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 बताओ, इतना आ गया क्या समझ में? जल्दी बताओ। क्या बात है, क्या बात है, जल्दी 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 बता दो भाई लोग, जल्दी बता दो। चलो okay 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 Aishwarya ji, okay done, okay everybody, yes sir, Sonam Rani ji, क्या बात है, ठीक है। Madhuri Verma ji, I got your point. अभी देखते हैं कौन है। मार्वल thanks a lot भाई। चले ओके ओके डन। ये वाली कहानी हो गई जब हम गैल्वेनोमीटर को कन्वर्ट कर रहे थे किसके अंदर, यहां पे कन्वर्ट करा ammeter के अंदर। अब जरा अगला वाला पॉइंट चेक करते हैं, ठीक है। देखो भाई लोग, ये तो हो गया आपका ammeter वाला। अच्छा एक चीज है यार, ammeter वाले पर ना बेस्ड एक क्वेश्चन है, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे किया जाएगा, तो इस पूरे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जो फॉर्मूले की रिक्वायरमेंट है ये रहा, ठीक है। इसलिए मैंने कहा था कि इस फॉर्मूले को लिटरली बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला ही है, ठीक है। सीधे डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, एकदम फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो क्या आएगा क्वेश्चन, ऐसी क्वेश्चन आएगा, इन सब की वैल्यूज गिवन होगी, या तो एस निकालना होगा, या तो जी निकालना होगा, या तो आई जी या तो आई निकालना होगा, मतलब इन चारों में ही खेलते रहेंगे और बाकी तीन वैल्यूज गिवन होंगी, ठीक है। यही कहानी होती है। तो भाई एमीटर में कन्वर्ट कैसे करना है ध्यान रखना, लो रेजिस्टेंस को प्लेस कर दो, कहां पर प्लेस कर दो, पैरेलल में, ठीक है। तो लो रेजिस्टेंस को प्लेस करना है और कहां पर प्लेस करना है, पैरेलल। इतने बार बता रहा हूं दिमाग में अटक जाए because आएगा सवाल, ठीक है। उसके बाद फॉर्मूला क्या होता है, ये वाला फॉर्मूला होता है, S S is equal to I G, उसके बाद G upon one minus I G, G upon one minus मतलब आई माइनस आई जी, ठीक है। तो ये वाला फॉर्मूला होता है जो हमने अभी निकाल के रखा हुआ था। तो I minus I G into S is equal to I G into G, ठीक है। अब इस सवाल पे जरा आ जाओ और जरा बताओ मुझे, किसी का आंसर आ रहा है क्या? जल्दी बताओ बताओ बताओ, किसी ने ट्राई करा क्या इसको? किसी ने ट्राई करा क्या इसको? चलो चलो, ओके ओके डन, आगे बढ़ेंगे आगे बढ़ेंगे। नहीं करा सॉल्व तो मैं करवा रहा हूं, नहीं करा सॉल्व तो मैं करवा रहा हूं, एक सेकेंड। चलो रेडी। अब जरा क्वेश्चन देखो, क्या है क्वेश्चन? क्वेश्चन ये है कि एन एमीटर ऑफ रेजिस्टेंस कितना है, 0.80 ohms, can measure a current up to 1 ampere, ठीक है। तो एक एमीटर है जिसका रेजिस्टेंस कितना है, यह है zero point zero, zero point eight zero ohms and can measure a current up to 1 ampere. बस जरा वैल्यूज पुट करो। देखो भाई सवाल के अकॉर्डिंग जो रेजिस्टेंस है एमीटर का वो है 0.8। अब जो एमीटर का रेजिस्टेंस है मतलब वो गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस है, because होता क्या है यहाँ जब बनता है अपना एमीटर तो गैल्वेनोमीटर और ऊपर शंट वो लगे होते हैं पैरेलल में। अब शंट की वैल्यू तो बहुत ही कम होती है ना, तो जो भी रेजिस्टेंस है किसका है वो गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस है, ठीक है। And it can measure a current up to 1, मतलब जो गैल्वेनोमीटर में से करंट पास कर रहा है उसकी वैल्यू कितनी है, 1 एम्पियर है। सवाल के अकॉर्डिंग चल रहा हूं, ठीक है, डेटा पकड़ के लेते आओ, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, एमीटर का रेजिस्टेंस जो गिवन है मतलब ये गिवन है गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस जी की value, and the galvanometer can measure a current of 1 ampere, मतलब ये गैल्वेनोमीटर करंट I जी की वैल्यू हो गई है 1 ampere. Now what must be the value of shunt resistance. देखा भाई साहब क्या पूछ लिया आपसे, आपसे यहां पूछ लिया कि what should be the value of shunt resistance to enable the ammeter to measure a current up to 5 ampere. मतलब टोटल करंट कितना आ रहा है, 5 एम्पियर। टोटल करंट कितना आ रहा है, 5 एम्पियर।
जल्दी करो सॉल्व। टोटल करंट कितना आ रहा है? 5 एम्पियर। जल्दी करो सॉल्व, आंसर बताओ क्या आ रहा है। आ गया भाई, एक का आंसर भी आ गया। कितने का आंसर? माधुरी जी का आंसर आ गया 0.8। एक सेकेंड, स्क्रीन ब्लर है क्या? क्या बोल रहे हो? सुप्रिया रानी जी कहां पर हैं? आपको यहां पर बहुत सारे लोग बहुत ज्यादा याद कर रहे हैं, कहां पर हैं आप? स्क्रीन नहीं दिख रही क्या अच्छे से? क्या दिक्कत आ गई यार? एक बार जरा हम लोग चेक करते हैं अपने साइड से। चलो ओके डन, 0.2 ओम्स आ रहा है, काफी लोग का आ रहा है 0.2 ओम्स, ठीक है। हाँ भाई साहब, तो अब यहाँ पे क्या करेंगे, बस एस तो निकालना है, फॉर्मूला बेस्ड है रे। S is equals to I G, I G की वैल्यू क्या है, फट से डालो यार 1। उसके बाद क्या है जी, जी की वैल्यू क्या है 0.8 डालो, फट से डालो 0.80 अपॉन नीचे क्या आएगा आई माइनस आई जी, आई कितना आ रहा है, आई कितना आ रहा है 5 माइनस आई जी की वैल्यू कितनी है 1, तो शंट रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा 0.80। अरे क्या बात है भाई, जिसका आंसर आ गया था 0.2 या 0.20 ओम्स, वो बिल्कुल सटीक आंसर आया है। सीधे बेटा फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, ऐसे ही क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लो, जबरदस्त काम हो जाएगा। <coughs> उठ के आ जाएगा ये वाला सवाल, ठीक है, बिल्कुल ओके एवरीबॉडी क्लियर, क्या बात है। चलो एवरीबॉडी आगे बढ़े। अब कृष्ण मोहन शर्मा का भी 0.2 आया था, कौशल्या का भी आ गया था। चलो ब्लूबेरी ध्यान दे ले भाई, सर अच्छे से दिखाई नहीं दे रही स्क्रीन, क्या हो गया यार। कृष्ण मोहन शर्मा जी, चलो आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। ये मार्वल है, ये Magnet Brains है और यहाँ पहाड़ी हो रही है। चले ओके भाई मार्वल, ओके डन हो गया। नेक्स्ट वाले पे आते हैं हम, नेक्स्ट वाले पे आते हैं, ठीक है। अच्छा इसके अंदर बस एक वही चीज पूछी हुई थी क्या कुछ और पूछा हुआ था? What is the combined resistance of the ammeter and the shunt, ठीक है, ये भी तो पूछा हुआ है कि what is the combined resistance, ठीक है। अब भाई साहब कंबाइंड रेजिस्टेंस कैसे निकलता है, तो उसके लिए आपको जरा इस तरफ लेकर के आया जाए, निकालते हैं कंबाइंड रेजिस्टेंस। देखो भाई कोई बड़ी बात नहीं है यार, आपको बस दिमाग में यह अटकाना है कि अगर आप गैल्वेनोमीटर को एमीटर में कन्वर्ट करना चाह रहे हैं तो कुछ नहीं है, गैल्वेनोमीटर लगाओ नीचे और ऊपर लगा दो एक लो रेजिस्टेंस पैरेलल में, ठीक है, जैसे कहा जाता है शंट, ठीक है। तो कंबाइंड रेजिस्टेंस के लिए firstly you should know the entire circuit. Ji एस। क्या बोलते हो भाई लोग, जी और एस, ठीक है। अब यार ये जी की वैल्यू क्या आ रही थी, जी की वैल्यू कितनी आई थी भाई साहब, जी की वैल्यू थी 0.8, ठीक है। तो जी की वैल्यू क्या थी, 0.8। तो यार इस सर्किट को अगर मैं चाहूं ना तो मैं बेसिकली ऐसे लिखना चाहूंगा, ये रहा नीचे गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस 0.8 ओम्स और ऊपर जाएगा शंट का रेजिस्टेंस, इक्विवेलेंट बना दिया मैंने इसका, ठीक है। और शंट पे कितना आया रेजिस्टेंस, 0.2 का आया, ठीक है। कितने का आया बेटा, 0.2 का आया। जल्दी आंसर बोल दो, जल्दी से जल्दी आंसर निकाल दो इसका मेरे आने से पहले। अब जब कंबाइंड रेजिस्टेंस आप निकालेंगे तो आपको पता ही है कि यहाँ पे जो रेजिस्टेंस निकलेगा इक्विवेलेंट, जब भी दो डिवाइसेस पैरेलल में होते हैं तो उसका आंसर निकलता है प्रोडक्ट अपॉन सम। कैसे निकाला जाता है प्रोडक्ट अपॉन सम, या तो वैसे कर ले one upon R one plus one upon R two equal to one upon R parallel, ठीक है। वो भी एक तरीका होता है, उसमें मना नहीं कर रहा हूं, बट वो करने के बाद भी क्या आएगा, यही आने वाला है, तो यही यही अप्लाई कर ले। अब क्या होगा इसका प्रोडक्ट 0.8 इंटू 0.2, आपका तो आंसर भी आ गया होगा ना अब तक तो। अपॉन नीचे क्या आ जाएगा, सम कर दो तो 0.8 प्लस कितना हो जाएगा 0.2, ठीक है। चलिए भाई साहब, तो 0.2 और 0.8 को मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर will be 0.16, और जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो 0.8 प्लस 0.2 1.0, मतलब कुछ नहीं है 0.16 अपॉन 1। इसका मतलब इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस जो आएगा ना वो आएगा 0.16 ओम्स। क्या आएगा आंसर, 0.16 ओम्स। जल्दी बताओ जनता क्या बोलते हो। अरे गजब, अंजलि भारद्वाज जी का अभी देखा और मार्वल का आंसर पहले आ गया था। अरे भाई मार्वल ऐसा कुछ नहीं आएगा, मार्वल भाई ऐसा कुछ नहीं है, आएगा, ये कोई ये कोई नहीं है भाई, सब होता है। चले डन। आ, मुझे समझ में, मैं कितनी बार बोल चुका हूं आपसे, लेकिन इग्नोर मत कीजिए। यार एक बात मेरे को बताओ, बाकी सारे लोग, क्या आप लोग को स्क्रीन क्लियर दिखाई दे रही है क्या? एक बार बाकी लोग मुझे प्लीज कंफर्म कर दीजिए, क्या आप सब लोग को स्क्रीन क्लियर दिखाई दे रही है? एक बार हम कंफर्म तो हो जाए कि मतलब हमारे साइड से इशू है कि वहां से इशू है। क्लियर है सबको? स्क्रीन क्लियर है सबको? ओके ओके ओके, रुको भाई चेक करवाते हैं, रुको। आएगा ना, बिल्कुल आएगा, बिल्कुल आएगा, बिल्कुल आएगा। माधुरी जी बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बढ़िया काम किया आपने, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। यूके 18 बस हल्का सा वेट कर भाई, बिल्कुल ट्राई कर रहे हैं।
ऐश्वर्या जी कह रही है कि क्वालिटी बढ़ा लीजिए, मतलब हमारे यहाँ तो सब कुछ ठीक ही है। यूके 18 एक बार ट्राई करो यार क्वालिटी बढ़ाने का, बाकी यहाँ से पूरा क्लियर है यार, बाकी स्टिल I try. चलो आगे बढ़े अब, डन। ओके भाई साहब, ये वाला क्वेश्चन तो आपका हो गया। अब भाई इसका स्क्रीनशॉट लो पहले तो यार, जल्दी इसका स्क्रीनशॉट लो, जल्दी इसका स्क्रीनशॉट लो, जल्दी। Come in come in come in come in. चलिए ओके डन, क्लियर हो चुका है पूरा का पूरा। ओके निपटा दें इसको अब, ठीक है भाई साहब। तो ये वाला सवाल आपका डन हो गया है। अब जरा आ जाया जाए कि कैसे कन्वर्ट किया जाएगा इसको वोल्ट मीटर में, ठीक है। मैंने बताया था कि जैसे आपने एमीटर में कन्वर्ट किया था ना, बस ठीक उसका उल्टा करना है, ठीक है। एमीटर में कन्वर्ट करने के लिए हमने एक लो रेजिस्टेंस यूज किया था और वोल्ट मीटर में कन्वर्ट करने के लिए किसे कन्वर्ट करना है, गैल्वेनोमीटर को, ठीक है। तो वोल्ट मीटर में कन्वर्ट करने के लिए आप एक हाई रेजिस्टेंस यूज करिए, पहली बात तो ये। दूसरा, गैल्वेनोमीटर को एमीटर में कन्वर्ट करने के लिए हम लोगों ने पैरेलल में लगाया था रेजिस्टेंस, ठीक है। और गैल्वेनोमीटर को वोल्टमीटर में कन्वर्ट करने के लिए हमको सीरीज में लगाना पड़ेगा रेजिस्टेंस, ठीक है। तो मैं इसको जरा यहां पे लेके चलता हूं, ध्यान दो भाई। मैंने पहले भी कहा था कि अब जो यहाँ पे लिखा जा रहा है ना भाई साहब, वो अति महत्वपूर्ण चीज है, चिपक करके आने वाली है। तो अब यहाँ पे करेंगे गैल्वेनोमीटर को कन्वर्ट इनटू किसमें, वोल्टमीटर में। किसमें बेटा, वोल्टमीटर में। और कन्वर्ट करने के लिए क्या करना पड़ता है, ठीक है, हाई रेजिस्टेंस। फिर से बोल रहा हूं, जब एमीटर में कन्वर्ट किया था तो हम लोगों ने एक लो रेजिस्टेंस वायर यूज किया था, और यहां पर अगर हमें वोल्ट मीटर में कन्वर्ट करना है तो हमें यूज करना पड़ेगा एक हाई रेजिस्टेंस वायर, पहली बात तो ये। और हाई रेजिस्टेंस वायर, अच्छा वो जो हाई रेजिस्टेंस वायर है ना, वो जो हाई रेजिस्टेंस वायर है ना, उसका रेजिस्टेंस आर ले लेते हैं। क्या ले लेते हैं, आर। और यहां पे इसे कन्वर्ट, इसे प्लेस करना पड़ेगा किसमें, सीरीज में। Should be placed in series. बेटा गलती मत करना, ठीक है, वापस से बोल रहा हूं, बहुत बार बोल चुका हूं, ठीक है, कि अगर आपको गैल्वेनोमीटर को एमीटर में कन्वर्ट करना है तो वहां पे आप एक लो रेजिस्टेंस वायर यूज किया करते थे, यहां पे आप यूज करते हैं एक हाई रेजिस्टेंस वायर, ठीक है। अगर आप गैल्वेनोमीटर को एमीटर में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो वहां पर आप एक ऐसा वायर यूज करते हैं जिसको आप पैरेलल में लगाते हैं, और यहाँ पे आप अगर आप वोल्टमीटर में कन्वर्ट करना चाहेंगे तो आप कहां लगाते हैं उस वायर को, सीरीज में। कहां लगाते हैं, सीरीज में, ठीक है। ये वाली बात समझ में आ गई, चलो ओके डन, क्लियर करें। सर्किट कैसे बनेगा भाई, ध्यान दो, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। देखो भाई, तुम भी जानते हो there has to be a galvanometer. G का मतलब गैल्वेनोमीटर भी है और जी का मतलब रेजिस्टेंस ऑफ गैल्वेनोमीटर भी है, और इसके सीरीज में लगा दिया है अ वेरी हाई रेजिस्टेंस, इसका रेजिस्टेंस कितना ले लिया हमने, आर के बराबर ले लिया, ठीक है। अच्छा एक सेकेंड बस, यहां पर ना ये जो पूरा बना करके रखा हुआ था ना, एक बात को बता रहा हूं, ये जो पूरा डब्बे के अंदर आया ना, ये सेटअप, ये सेटअप जो पूरा इस डब्बे के अंदर आएगा ना, इस पूरे सेटअप को कहा जाएगा एमीटर। इस पूरे सेटअप को कहा जाएगा एमीटर। भाई स्क्रीनशॉट तो ले ही लिया होगा, अदरवाइज क्या फायदा, ठीक है। कॉपी किताब लेके बैठा करो, मैं तो बोलता हूं, ठीक है, और साथ साथ लिखते हुए चलो तभी मजा आएगा। ये आना है एज it is आना है भाई, एज it is आना है, इसको छोड़ना ही मत, ठीक है। चलो डन। अब क्या हो गया, गैल्वेनोमीटर लिया और ये रेजिस्टेंस लगाया, हाई रेजिस्टेंस, ठीक है, हाई वैल्यू रेजिस्टेंस। अब ये जो सेटअप पूरा बना है ना, ये पूरा सेटअप, ये जो सेटअप पूरा बना है, this entire setup is the voltmeter, this entire setup is the voltmeter. चले पक्का? अब जरा गौर करो भाई, जैसे मान लो करंट यहां से आ रहा है, करंट कितना, करंट कितना, करंट कितना आ रहा है, आई आ रहा है, चलेगा ऑब्वियसली, ठीक है। तो यहां से करंट आ रहा होगा आई, पक्का, और उसके बाद यहां पे कुछ ड्रॉप होगा, उसके बाद कुछ ड्रॉप यहां पर भी होने वाला है, तो यहां पर भी करंट जाएगा आई के बराबर, और कुछ ड्रॉप इन टोटल में तो ड्रॉप होता ही होता है, ठीक है। अच्छा आपको एक बात पता होनी चाहिए कि यहाँ पे ना सीरीज कॉम्बिनेशन है, सीरीज कॉम्बिनेशन में करंट सेम होता है और पैरेलल में पोटेंशियल सेम होता है, ठीक है। पैरेलल में करंट मे और मे not be same और सीरीज में पोटेंशियल मे और मे not be same, ठीक है। तो आपको यहां तक की बात समझ में आ गई है क्या, ठीक है। एक बार जरा इतना बताओ, मैंने क्या बताया, अगर इसे कन्वर्ट करना है तो मैं किसके अंदर, अगर इसे कन्वर्ट करना है वोल्ट मीटर में तो क्या होना चाहिए, रेजिस्टेंस हाई होना चाहिए and it should be placed in series combination. इतना बताओ, इतना समझ में आ गया क्या, जल्दी बताओ। क्या बात है, पक्का आवाज क्लियर आ रही है मेरी पूरी? मार्वल बहुत बहुत धन्यवाद। आवाज पूरी क्लियर आ रही है, रेडी, आगे बढ़े, चलो चलो चलो। सर अगर करंट हाफ में करेंगे तो क्या अनडिफ्लेक्टेड भी हाफ होगा?
एक सेकेंड, तो क्या डिफ्लेक्शन भी हाफ होगा? हाँ हाँ हाँ, करंट अगर आधा पास करेगा तो डिफ्लेक्शन भी आधा होगा। इस पर बेस्ड एक्सपेरिमेंट भी करना पड़ता है, हाफ डिफ्लेक्शन मेथड पर बेस्ड, ठीक है। तो ये बात बिल्कुल सही है, ज्यादा करंट ज्यादा डिफ्लेक्शन, कम करंट कम डिफ्लेक्शन, आधा करंट आधा डिफ्लेक्शन। आवाज पूरी क्लियर है आप लोग को? क्लियर है ना? चलो चलो चलो, हाई राजस्थान गेमर। चलिए जी, हाँ अब यहाँ पे क्या हो रहा है, ये जो करंट है वो पास कर रहा है गैल्वेनोमीटर में से, तो उसको आईजी भी कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा इसको? आईजी, ठीक है। अब जरा ध्यान देना क्या होता है बेटा, करंट का फॉर्मूला क्या होता है, वोल्टेज अपॉन रेजिस्टेंस, ठीक है। तो जब करंट निकालेंगे ना तो आईजी इज इक्वल टू बेटा इस पूरे एंटायर में यहां से लेकर के यहां तक, यहां से लेकर के यहां तक there is a potential drop of V, ठीक है। कितने का पोटेंशियल डिफरेंस होगा, कुछ तो होगा ना, तो वी मान लेते हैं। तो IG is equal to, देखो भाई साहब टोटल करंट क्या होता है, वोल्टेज अपॉन रेजिस्टेंस। तो टोटल करंट कितना पास कर रहा है, आईजी पास कर रहा है। टोटल वोल्टेज क्या है, वोल्टेज है वी के बराबर, ठीक है, वोल्टेज क्या है वी के बराबर, अपॉन रेजिस्टेंस क्या है। भाई गलती मत करना, यहाँ पे G और R कैसे लगे हुए हैं, सीरीज में लगे हुए हैं। G और R कैसे लगे हुए हैं, सीरीज में लगे हुए हैं। अगर ये सीरीज में लगे हुए हैं तो रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, R plus G. It's as simple as that. बोलो कोई परेशानी आ रही क्या यहाँ तक? ये मैंने क्या करा, ओम्स लॉ लगा दिया भाई, V is equal to I R, तो I is equal to क्या हो गया, V by R. तो I is equal to V by net resistance कितना आ रहा है, R plus G आ रहा है, ऐसा कर दिया मैंने। अब देखो जरा, R plus G को मैं V upon I जी कर सकता हूं, नहीं कर सकता क्या? कुछ नहीं करा मैंने, R plus G को पूरा ले गया वहां पे, IG से मल्टीप्लाई करा ही नहीं, IG को पटका नीचे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, R plus G is equal to V upon I G. भाई साहब जब आप एमीटर में कन्वर्ट करना चाह रहे थे तो जो नया आइटम आया था S, आपने उसकी वैल्यू निकाल ली। मैंने क्या बोला, जब आप एमीटर में कन्वर्ट करना चाह रहे थे किसको, गैल्वेनोमीटर को, जब आप एमीटर में कन्वर्ट करना चाह रहे थे तो जो नया आइटम आप लेकर के आए थे एस, आपने उसकी वैल्यू निकाल ली। वैसे ही जब आप गैल्वेनोमीटर को Voltmeter में कन्वर्ट करना चाहेंगे तो जो नया आइटम आप लेकर के आए थे आर, अब आप उसकी वैल्यू निकाल दीजिए। तो आर क्या आ जाएगा यहां से पता है, V upon I G minus का G। ये लो भाई साहब, ये आ गया अल्टीमेट रिजल्ट और यही है कन्वर्जन इनटू Voltmeter. जल्दी बताओ क्या बोलते हो भाई लोग, आया क्या भाई? ऐसे का ऐसा ही छापो, बहुत इंपॉर्टेंट है। दो ही होते हैं बेटा ऐश्वर्या जी, बस दो ही होते हैं। चलो हाँ ऐश्वर्या जी क्लियर हो गया, बस दो ही होते हैं बेटा, दो ही होते हैं। चलो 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 जल्दी जल्दी जल्दी।
जल्दी बताओ भाई। हाँ कौशल्या जी क्या हो गया, रिप्लाई तो करो। हाँ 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 कौशल्या जी बोलिए, कौन सा कोई डाउट आया था क्या? शायद मिस हो गया होगा। बोलो बोलो बोलो, गुस्सा नहीं बेटा, गुस्सा नहीं, गुस्सा नहीं, गुस्सा नहीं। हाँ हाँ बिल्कुल ईएमआई होगा। कौशल्या जी पॉइंट बताइए, कोई अगर डाउट है तो अभी एड्रेस कर देते हैं। जल्दी जल्दी जल्दी, कन्वर्जन तो अपने हो चुके हैं भाई लोग, कन्वर्जन तो अपने हो चुके हैं। हाँ बोलिए ना, बोलिए बोलिए बोलिए। सर बहुत देर से मोमेंट नहीं बनाए, कौन सा मोमेंट नहीं बनाए, कौन सा मोमेंट, कौन सा मोमेंट भाई, कौन सा मोमेंट? अच्छा ये चैप्टर, अरे मैंने बताया था ना, अरे रे आपने मिस, मेरी गलती, मेरी गलती नहीं है रे, आपने मिस करा। मैंने कहा था ना कि ये वाला चैप्टर अभी तीन तारीख जो आएगी ना, थर्ड ऑफ अक्टूबर, उसमें खत्म हो जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक क्या होगा, ईएमआई स्टार्ट कर लेंगे। मैंने आंसर पहले भी दिया था, मैंने आंसर पहले भी दिया था कि न्यू चैप्टर कब स्टार्ट करेंगे। सोनम रानी जी क्या पूछना चाह रहे हैं आप, न्यू चैप्टर ना? अच्छा मार्वल वाला मोमेंट नहीं आया। हाँ यार मार्वल वाला मोमेंट नहीं आया। चलो चलो चलो, एवरीबॉडी क्लियर, आगे बढ़ जाए अब। चलो ठीक है भाई, done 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 done. Sonam Rani ji कोई पॉइंट तो नहीं है? सोनम रानी जी कोई पॉइंट तो नहीं था आपका, पूरा क्लियर है क्या? डिफ्लेक्शन चेक कर सकते हैं, बिल्कुल गैल्वेनोमीटर से डिफ्लेक्शन चेक कर सकते हैं, ठीक है। सोनम रानी जी कोई पॉइंट तो नहीं है। मंडे को टॉपिक कौन सा स्टार्ट होगा, इसके न्यूमेरिकल्स कर लेंगे बेटा, इसी के न्यूमेरिकल्स कर लेंगे, न्यूमेरिकल्स नहीं छोड़ेंगे बिल्कुल भी, ठीक है, न्यूमेरिकल्स बिल्कुल भी नहीं छोड़ेंगे, ठीक है। और कोई, और कोई, और कोई, और कोई डाउट है क्या? सब डन है क्या पूरा? चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बेटा। एक बात सुन लो, अगली वाली क्लास में बहुत तरीके से रिवाइज करके आना प्लीज, अच्छे से रिवाइज करके आना। <laughs> मधु जी सैवेज, मधु जी ने अभी जो रिप्लाई करा है वो एकदम सैवेज रिप्लाई कर दिया है। अरे करवाएगा ना, मैं करवाएगा, मैं करवाएगा, मैं करवाएगा सारे numericals. Done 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 done, clear है, क्लियर है, क्लियर है, ओके। चलो भाई साहब, अब सबके गिले शिकवे दूर कर दिए। जिनको डाउट आया था कि सर कब क्या स्टार्ट करेंगे उनको बता दिया, तो मेरे ख्याल से अब किसी को कोई परेशानी नहीं होगी, ये आप लोगों ने नोट कर ही लिया होगा। चलो ठीक है, अब उसके बाद क्या होगा भाई साहब, अब जरा ना थोड़ा सा एक बार सेल्फ ट्राई वाली चीजें देख लो यार।
मैं करवा दूंगा इसको अगर नहीं होता है तो, ठीक है। ये वाला मैं करवा भी चुका हूं पहले, कुछ नहीं है यार, इसके ऊपर बेस्ड है। करंट सेंसिटिविटी याद आ रहा है कुछ? करंट सेंसिटिविटी क्या होता है? Deflection produce per unit current, ठीक है। करंट सेंसिटिविटी क्या होता है? Deflection produce per unit current, ठीक है। तो इस पर बेस्ड है वो वाला क्वेश्चन यार, ये वाला क्वेश्चन, ठीक है, करा हुआ क्वेश्चन। और एक ये लास्ट क्वेश्चन, ठीक है, इसका भी जरा स्क्रीनशॉट ले लो भाई, पहले स्क्रीनशॉट लो यार, जल्दी लो, जल्दी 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 जल्दी। कोर्स स्टिल शॉर्ट्स यार अभी हल्का सा एक बार देख लेना, बाकी अदरवाइज लेक्चर को वापस से रिविजिट कर लो, ठीक है, अदरवाइज तो मैं करवा ही दूंगा, बस थोड़ा सा वेट, ठीक है। ओके एडिटर, ओके एडिटर, ठीक है, चलो डन। जगह ही नहीं है गैलरी में ऐसा तो दिल में छाप लो ये वाला सवाल, लेकिन दोनों। अच्छा करंट सेंसिटिविटी क्या होता है? करंट सेंसिटिविटी कुछ नहीं होता बेटा। पहली बात तो यार दिमाग में ना एक फॉर्मूला डन कर लो, N A B I is equals to K theta, because जिसने मेरे से पढ़ा है moving coil galvanometer, दो दो क्लासेस में लगातार पढ़ाया था उसको मैंने, ठीक है। एक बहुत शानदार डायग्राम बना हुआ था वहां पे, एक बार वो लेक्चर भी रिविजिट कर लेना moving coil galvanometer का, ठीक है। तो वहां पे क्या पढ़ाया था कि डिफ्लेक्टिंग टॉर्क इक्वल टू होता है रिस्टोरिंग टॉर्क, ठीक है। जितने टॉर्क से वो डिफ्लेक्शन खा रहा है उतने ही टॉर्क से उसके अंदर रिस्टोरिंग फोर्स भी काम कर रहा है, तब जाकर क्या आता है इक्विलिब्रियम। तो यहां से I is equal to क्या आ गया था, K upon N A B into theta, एक रिलेशन ये काम का होता है। उसके बाद करंट सेंसिटिविटी क्या होती है कि भाई साहब कितना डिफ्लेक्शन प्रोड्यूस हो रहा है पर यूनिट करंट, ठीक है। अगर आपका मटेरियल, अगर आपका डिवाइस ज्यादा करंट सेंसिटिव है, अगर आपका मटेरियल या आपका डिवाइस अगर ज्यादा करंट सेंसिटिव है तो क्या होगा, थोड़े से करंट पर भी डिफ्लेक्शन ज्यादा आ जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर करंट सेंसिटिव कम है आपका डिवाइस या आपका जो मटेरियल है, जो गैल्वेनोमीटर है, अगर वो कम करंट सेंसिटिव है, इसका मतलब क्या होता है कि आप ज्यादा करंट देंगे ना तब भी जाकर के हल्का हल्का ही डिफ्लेक्शन आएगा, ठीक है। तो if your galvanometer is highly sensitive then it will show large deflection, then it will show large deflection, ठीक है। अगर आप चाहें तो इसको नोट करें, अदरवाइज हम पहले भी इसको पढ़ चुके थे, ठीक है। एवरीबॉडी क्लियर? निपटा दें इसको। अरे भाई मार्वल क्या बात है, दिल में तो Magnet Brains है फिलहाल, थोड़ी जगह और हल्की से बना लो, कुछ लोग और भी तो आएंगे। चलो डन, ओके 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 बढ़िया। चलें बेटा अब जरा, अब ना अब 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 आगे बढ़ते हैं। Okay thank you thank you thank you so much. चलें तो ये तो एक बार लिख लिया होगा, नोट कर लिया होगा आप लोगों ने। मैं ना इससे बहुत कंसर्न हूँ, ठीक है। ये मतलब एकदम पार्टी वाला क्वेश्चन है भाई, ये जो क्वेश्चन है ना वो एकदम पार्टी वाला क्वेश्चन है। अगर इसका आंसर आ गया तो मजा आ जाएगा बहुत जबरदस्त, ठीक है। तो मैं चाहता हूं कि इसके पहले वाला क्वेश्चन जो है ना ये वाला हो ना हो, ये तो अपन पहले से वैसे भी कर चुके हैं, ये आपसे होना चाहिए, ये एकदम पार्टी वाला क्वेश्चन है।
ये भाई साहब एकदम पार्टी वाला क्वेश्चन है, ये तो होना चाहिए। चलो ठीक है, ओके डन, क्लियर, नोट कर लिया, एवरीबॉडी क्लियर? जल्दी बोलो भाई लोग, जल्दी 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 जल्दी। <laughs> अब बनेगा माहौल, क्या बात है भाई कृष्ण मोहन, सब बना रहे हैं माहौल। चलिए ठीक है, ओके एवरीबॉडी क्लियर। ये हमारा आज का जो कंटेंट था वो पूरा खत्म हो गया है। अगली क्लास में बहुत तरीके से बहुत अच्छे से पूरा रिवाइज करके आइएगा, because अगली क्लास में हम लोग करने वाले हैं इसी चैप्टर के इसी टॉपिक के न्यूमेरिकल्स, ठीक है। तो conversion, voltmeter, ammeter, moving coil galvanometer, जो पीछे के तीन चार लेक्चर्स थे ना, उसको बहुत तरीके से अच्छे से देख लो, एक बार रिविजिट कर लो, बार बार पढ़ लो, अच्छे से कर लो, नोट्स बना लो, तब जाकर के जो अगला न्यूमेरिकल वाला पार्ट होगा हमारा वो एकदम दिमाग में अच्छे से घुसेगा, ठीक है। चलो ठीक है, तो अब आज वाली क्लास को यहीं पे खत्म करते हैं। और बाकी आप लोग जानते हैं हमारे पास जो बैचेस अवेलेबल है वो ये हैं। इसके अलावा आपको अगर कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप Magnet Brains के ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं, ठीक है। Okay, thank you so much.